Hello friends, welcome to Vvamsacademy. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ना मल्टीप्लाई करने की एक बहुत शानदार ट्रिक बताऊंगा, लेकिन वो ट्रिक कब लगेगी? अगर ना मुझे किसी नंबर को 99 से मल्टीप्लाई करना हो या 999 से मल्टीप्लाई करना हो या 9999 से मल्टीप्लाई करना हो। दोस्तों, मैं आपसे वादा करता हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद इस टाइप की मल्टीप्लिकेशन आप 5 सेकंड में कर देंगे। बस दोस्तों, आपको एक काम करना है, आपको ना इस वीडियो को एंड तक देखना है। तो देखिए दोस्तों, पहले मैं आपको सिखाता हूं कि अगर आपको किसी भी नंबर को 99 से मल्टीप्लाई करना है तो आप 5 सेकंड में, 3 सेकंड में कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूं। जैसे मानिए आपको ना 47 को 99 से करना है मल्टीप्लाई, तो देखिए 2 डिजिट नंबर है और 99 भी क्या है, 2 डिजिट नंबर। तो इसके लिए बहुत अच्छी ट्रिक हो-, होती है। सुनो दोस्तों, ट्रिक क्या होती है, आपको ना एक काम करना है, आप ना 47 में ना एक कम कर दीजिए, 47 में एक कम कर दीजिए तो कितना बनेगा, 46 बनेगा दोस्तों। कितना बनेगा, 46 बनेगा। बस फिर आपको एक काम करना है, इस 46 को ना 99 में से माइनस कर दीजिए, या आप ये भी कह सकते हैं कि हर डिजिट को 9 में से माइनस कर दीजिए। भाई 9 माइनस 4 कितने होते हैं, 5 होते हैं, तो आप यहाँ 5 लिखिए। और 9 माइनस 6 कितने होते हैं, 3 होते हैं। तो देखा आप लोगों ने कितनी आसान ट्रिक है, और ये आप सिर्फ 3 सेकंड में कर सकते हो। आपको करना क्या है, 2 स्टेप याद रखने हैं कि 47 में से कम कीजिए, कितना आएगा, 46। और फिर आपको क्या करना है, ये जो 46 बन गया ना आपको, इसे 99 में से माइनस कीजिए। या आप ऐसे भी सोच लीजिए कि हर डिजिट को 9 में से माइनस करते रहिए और फिर उसे आप लिखते रहिए। एक एग्जाम्पल और देखिए, मानिए कोई आपसे बोलता है कि 89 को 99 से मल्टीप्लाई करें, फिर आपको वही करना है। आप क्या करें, 89 में से एक कम करें, तो जब आप एक कम करेंगे दोस्तों तो ये क्या बनेगा, 88 बनेगा। और फिर आप क्या करें, 88 को 99 में से माइनस करें, या आप क्या सोच लें कि मैं हर डिजिट को 9 में से माइनस करूंगा, 9 माइनस 8 1, 9 माइनस 8 1। तो देखिए कितनी आसान ट्रिक है। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको सिखाता हूं कि आप किसी भी नंबर को ट्रिपल नाइन से कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको 99 में सिखाया ना दोस्तों, सेम वही स्टेप होते हैं। मानिए आपके पास ना एक 2 डिजिट नंबर है 765 और आपको इसको मल्टीप्लाई करना है 999 से। तो जैसा मैंने आपको पिछले मेथड में सिखाया था, सेम वो स्टेप करना है। आपको इसमें से क्या कम करना है बच्चों, एक कम करना है। कितना कम करना है, एक कम करना है। तो जब आप एक कम करेंगे तो कितना आएगा ये 764। फिर जब 99 से करते हैं मल्टीप्लाई, तो मैंने आपको क्या बताया कि जो नंबर यहां पर आएगा ना उसे आप 99 में से माइनस कर दीजिए। अब यहां पर क्या करेंगे, ये जो नंबर आपके पास आया है इसको किस में से माइनस करेंगे, 999 में से। या जैसे मैंने आपको दूसरा मेथड बताया सोचने का, आप हर डिजिट को 9 में से ही माइनस कर दीजिए। 9 माइनस 7 2, nine minus six three, nine minus four five. तो देखा दोस्तों आपने, सेम ट्रिक है, आपको कुछ भी अलग याद नहीं करना, चाहे आपको 99 से करना हो मल्टीप्लाई या किससे करना हो मल्टीप्लाई, 999 से। मैं आपको एक एग्जांपल दोस्तों और देता हूं। मानिए आपको 24 को ट्रिपल नाइन से मल्टीप्लाई करना हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बात ध्यान रखनी है, जैसे ना आपको ट्रिपल नाइन से करना है मल्टीप्लाई, तो इसमें कितनी डिजिट आ रही हैं, तीन डिजिट आ रही हैं। अब जो मैंने आपको मेथड सिखाया है ना, तो ये तभी वैलिड है जब आप 999 को एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करें जिसमें या तो डिजिट तीन हो या तीन से कम हो। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन तो आएगा, भाई तीन से ज़्यादा होगी तो क्या करेंगे, वो मैं आपको अभी सिखाऊंगा, बस आप वीडियो को एंड तक देखते रहे। तो देखिए ट्रिपल नाइन में तीन डिजिट आ रही है और ट्वेंटी फोर में दो डिजिट है, तो आपको करना क्या है, सेम मेथड आप फॉलो कीजिए। आप ये मान लीजिए कुछ देर के लिए भाई ये जीरो टू फोर है, क्या दिक्कत वाली बात है, आप आगे तो कितनी भी जीरो लगा सकते हैं। तो आप ट्वेंटी फोर में कम कीजिए तो कितना आएगा, ट्वेंटी थ्री आएगा। और यहाँ भी आप जीरो मान लीजिए, फिर वही कहानी, हर डिजिट को नाइन में से माइनस कर दीजिए। या आप क्या सोच सकते हैं कि 999 में से क्या माइनस कर दीजिए, जीरो थ्री। तो nine minus zero nine, nine minus two seven और नाइन माइनस थ्री सिक्स। और आप देखिए ना, इसको आप क्या बोल सकते हैं, नाइन थाउजेंड, सॉरी इसको आप क्या बोल सकते हैं, twenty three thousand nine hundred seventy six बोल सकते हैं। तो देखा सेम ट्रिक है, बस एक बात ध्यान रखनी है आपको, जैसे आप डबल नाइन से इंटू करना चाहते हो लेकिन आपके पास जो नंबर मल्टीप्लाई करने वाला है वो दो डिजिट ज़्यादा आ जाए तो ये ट्रिक ना फेल हो जाती है। लेकिन जो सेकंड मेथड है वो अभी आपको मैं बताता हूँ। अब चलते हैं आगे। मानिए आपके पास दोस्तों एक ऐसा नंबर आता है जिसमें चार नौ है और आपको उसको ना किसी दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो जो ट्रिक मैं आपको सिखा रहा हूं ना, ये तो कब वैलिड है कि दूसरा नंबर भी या तो चार डिजिट का हो या तीन डिजिट का हो या दो डिजिट का हो या एक डिजिट का हो, तो ये ट्रिक फेल नहीं हो सकती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मानिए आपको मल्टीप्लाई करना है 6059 को किससे करना है मल्टीप्लाई, 9999 से। तो जैसे मैंने आपसे बोला आपको क्या करना है, नंबर में एक कम करना है, तो कितना आएगा 6058। फिर वही करना है आपको, 6058 को किसमें से माइनस करना है, nine hundred nine, sorry, nine thousand nine hundred ninety nine में से, या आप ये भी कह सकते हो हर डिजिट को 9 में से माइनस कर दो, बात तो एक ही है। Nine minus six three, nine minus zero nine, nine minus five four, nine minus eight one. तो ये कितना आसान ट्रिक है अगर आपको ये ट्रिक समझ में आ जाए। लेकिन मैं दोबारा बोल रहा हूं बच्चों, ये ट्रिक कब वैलिड होगी, जैसे यहाँ चार नौ है तो आपके नंबर में भी कितनी होनी चाहिए डिजिट, चार, तीन, दो और एक। लेकिन बच्चों मैं इस वीडियो में सिस्टम ही खत्म कर दूंगा, मैं आपको दुनिया के हर नंबर को 99 से 999 से या 9999 से मल्टीप्लाई करना सिखाऊंगा जी। तो मैं आपको सिखाता हूं एक दूसरा मेथड, अगर डिजिट ज्यादा आ जाए। जैसे मानिए आपको 123 को 99 से क्या करना है, multiply. अब 99 में दो डिजिट है लेकिन 123 में तीन डिजिट है। तो जो पहला मेथड मैंने आपको सिखाया है, जो मैंने आपको पहली ट्रिक सिखाई है दोस्तों, अब वो ना फेल हो जाएगी। तो अब ध्यान रखना, जैसे 99 में दो डिजिट है, अगर दूसरे नंबर में डिजिट दो से ज़्यादा हो तो पहला मेथड फेल हो जाता है। अब सीखिए दूसरा मेथड, बस दो मेथड होते हैं और फिर आप किसी भी नंबर को इस टाइप के नंबर से बड़े ईजिली पाँच सेकंड में multiply कर सकते हैं। तो देखिए आपको करना क्या होता है, आप ये मान सोचिए कि 99 से नेक्स्ट नंबर कौन सा होता है, इसमें जीरो जाती है, 100 होता है तो 100 में दो जीरो आती है। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, इसके आगे दो जीरो लगा देंगे, ठीक है। और फिर क्या करना है आपको, उस नंबर में से 123 को माइनस कर देना है। तो आप कर दीजिए माइनस, कितना आएगा, देखिए दोस्तों आपका आंसर ये आ गया। ये ट्रिक कब लगाइए आप लोग, जब अगर आपको 99 से इंटू करना हो तो 99 में होती है दो डिजिट, तो जिस नंबर को आपको multiply करना है उसमें नंबर ऑफ डिजिट दो से ज्यादा हो। हाँ मैं आपको बताता हूं, अगर इसमें दो डिजिट है ना तब भी ये ट्रिक फेल नहीं हो सकती, लेकिन अगर यहाँ 99 है, यहाँ दो डिजिट है, तो जो मैंने आपको पहला मेथड सिखाया है वो बेस्ट होता है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखाता हूं। मानिए दोस्तों आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आ गया कि 999 को आपको किससे करना है multiply, 2367 से। तो जो पहली ट्रिक थी या पहला मेथड था वो तो यहाँ फेल हो गया, क्योंकि ट्रिपल नाइन में तीन डिजिट है और आपके नंबर में चार डिजिट है। तो अब देखिए आप कैसे करेंगे, 999 के आसपास वो नंबर जिसमें सबसे ज़्यादा जीरो होती है वो क्या होता है दोस्तों, 1000 होता है। तो आप क्या करेंगे, अब इसके पीछे कितने लगाएंगे, तीन जीरो, क्योंकि 1000 में होती है तीन जीरो। और जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, अब इस नंबर में से क्या माइनस कर देंगे, two three six seven minus कर देंगे। करो माइनस, यहाँ पे कितना आएगा थ्री, यहाँ भी कितना आएगा थ्री, यहाँ सिक्स, ये फोर, ये सिक्स, ये थ्री और ये टू। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने, अब मैं आपसे वादा करता हूं, अगर आपने इस वीडियो को अच्छे से देखा है और फिर इस वीडियो को देखने के बाद आप इन क्वेश्चंस को एनालाइज करें और प्रैक्टिस करें, फिर दुनिया का कोई भी नंबर आपके सामने आ जाए और आपको उस नंबर को एक ऐसे नंबर से multiply करना हो जिसमें सारे नौ हो। देखो ना, मैंने आपको भी तीन चीज़ सिखाई है, डबल नाइन, ट्रिपल नाइन या चार नाइन, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये ट्रिक इन पे लागू होती है, दूसरे नंबर में सारे नौ होने चाहिए। ये ट्रिक कभी भी फेल नहीं हो सकती। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और शेयर करें, और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जो मेरी अगली वीडियोज आएंगी वो आपको आसानी से मिल सके।